Hey guys, welcome back to BESI ACADEMY once again. So today we are doing question number 3 of exercise 13.1 of surface area volume chapter. तो बहुत ही ईजी है, हम अभी तक जितना भी चल रहा है बहुत ईजी है। तो अब क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे। क्वेश्चन में क्या है, first of all listen this carefully, ठीक है। The floor of rectangular hall has a perimeter 250 metre. अभी हमें बताया गया है कि एक फ्लोर दे रखा है रेक्टेंगुलर हॉल का जिसका पेरीमीटर 250 मीटर का है, यानी कि हॉल के फ्लोर का शेप कौन सा होगा, रेक्टेंगुलर होगा, ठीक है। अब हम उसके उसकी कॉस्ट भी दे रखी है कि it's a cost of painting of the four walls at the rate of four walls की बात की है, यानी कि यहाँ लेटरल surface area की बात है, ठीक है, यानी कि टॉप और बॉटम नहीं है। लिसन केयरफुली। अब हमें देखो क्या देखा, पूरा क्वेश्चन पहले देख लेते हैं। टेन मीटर पर, पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, इस रुपीस मतलब इतना फोर वॉल्स का मतलब रेट दे रखा है। एक मीटर स्क्वायर का कितना होगा, टेन रुपीस, और उसके टोटल करके हमारा जो आएगा लेटरल सरफेस के वो आ, उसका जो हाइट होगा वो इसकी इक्वल में आ जाएगा। अब उसे हम इक्वल कैसे करेंगे, तो हमें अब इसकी हाइट बस फाइंड करनी है, क्योंकि हमें सब कुछ तो हमें, हमारे पास है, हमारे पास कॉस्ट भी है, हमारे पास पेरीमीटर भी दे रखा है। लेट अस सी, ठीक है। तो हमें पेरीमीटर कितना हमारा है, एक मिनट एक minute, perimeter of the of the floor of rectangular hall is 250 metre, ठीक है, ये हमें अभी दिया है। और हम सभी जानते हैं कि एक रेक्टेंगुलर का पेरीमीटर, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगुलर कितना होता है, two into L plus B, और हमें हाइट फाइंड आउट करना है, ठीक है। देखो 250 मीटर इसके साइड में लिख दो। अभी हमें कुछ करना नहीं, हमें हाइट फाइंड आउट करना है, यानी कि two L B plus B H, हमें हाइट फाइंड आउट करना है क्योंकि हमें वही नहीं पता है, ठीक है। तो 250 मीटर, तो देखो ध्यान से सुनना बात को, ठीक है। हमने देखा कि हमारा जो, एक मिनट यहाँ से आपको दिख रहा है, ठीक है। तो देखो वन मीटर स्क्वायर हमने कितना जाना था क्वेश्चन में, आओ फिर से देखो, आ, एक मीटर स्क्वायर में तुम्हें आ, कितना रुपए देना पड़ेगा, दस रुपये। अब उसी चीज़ को ध्यान से सुनना, एक मीटर स्क्वायर में कितना देना पड़ेगा, दस रुपये। तो अब बताओ 250 मीटर स्क्वायर में कितना देना पड़ेगा, यहाँ स्क्वायर लिखा जाएगा, ठीक है। 250 मीटर स्क्वायर में कितना देना पड़ेगा, so you have to write down 250 metre, ये हाइट आ जाएगा। देखो ये इससे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, पता है क्यों, इसके बीच में रीज़न है, वो मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। ये हो जाएगा हाइट मीटर स्क्वायर या फिर मीटर स्क्वायर एच लिख दो। हाइट हमें फाइंड आउट करना है तो ये हाइट इसके साथ मल्टीप्लाई में रहेगा ताकि वो आगे आके इसकी हाइट निकल सके। तो अब हम हमें इस पर क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे जो कि हमें बहुत पहले से ही पता है। तो हम उसमें वही तरीका रूल यूज़ करेंगे, 250 इंटू टेन, इसके साथ हाइट हमेशा रहेगा हाइट, ठीक है, ऐसे लिखा, लिखना साइड में, और आ जाएगा टू फाइव ज़ीरो, पच्चीस सौ हाइट मीटर स्क्वायर, ठीक है। अब देखो हम सब जानते हैं क्वेश्चन में कि अगर फिर फिफ्टीन थाउजेंड का कितना होगा, हमें यहाँ पर एक हिंट दे रखा है कि एरिया ऑफ वॉल्स जो होगा वो लेटरल सरफेस के इक्वल होगा, तो हमारे इक्वल है क्योंकि हम जानते हैं कि फिफ्टीन थाउजेंड और टू ट्वेंटी फाइव हंड्रेड एक दूसरे के बराबर है, तो हम वही वैसे ही सेम लिख देंगे कि टू या इसे हटा दो, two five zero H S बस मीटर स्क्वायर बाद में हम लगा देंगे, ठीक है, और फिफ्टीन हंड्रेड, ठीक है, सही है, ठीक है। तो देखो एच यहीं पर रह जाएगा और इसके साथ अगर मल्टीप्लाई यहाँ जाके क्या बन जाएगा, डिवाइड बन जाएगा, यानी कि fifteen thousand upon two five zero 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 cancel, ठीक है। अब कितना होगा इसे करके, ओके फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री ज़ा, फाइव थ्री फिफ्टीन, थर्टी फाइव, फाइव सिक्स के अभी और मल्टीप्लाई हो सकता है, जिसका आंसर क्या आएगा, सिक्स मीटर, यानी कि जो हमारा हाइट ऑफ द वॉल है वो क्या है, सिक्स मीटर है। सो दैट्स ऑल, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, आई थिंक आपको समझ आ गया। तो आई थिंक सो पूरी वीडियो आपको देखने के बाद हर एक डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है, clear, yes I think so अब आपको विजिबल है। हमारी हाइट आ गई है स्टूडेंट्स, बहुत ही इजी वे में इसको थोड़ा और अच्छे से तरीके से देख लो। Thank you.